अचले सीधे आपको लिए चलते हैं उस कारिक्रम में जहां पर आज बंगलादेशी हिंदू के लिए बड़ा दिन है नहीं पहचान उन्हें मिल रही और देखिए इकारिक्रम की शिरुवात हो चुकी है पहुंचे हैं और जमीन का पट्टा और इसके साथ ही खेती की जमीन को लेकर जो पत्र है वो थीए उन्हें की तरफ से लोगों को दिये जा रहे होँगे तस्विरे सिधी आपको दिखा रही है लखनों से लाई तस्वीरे किशी भूमी का पट्टा आवाज का आवंतन पत्र का तौपा सीम की तरफ से दिया जा रहा है बंगला देशू हिंदू जिनको 52 साल के बाद पहचान मिल रही के लिए बहुत बड़ा दिन है और कारिक्रम की तस्वीरे आप देख रहे हैं देखिए दिप्रिस सेम केश्व प्रसाद मौर्य भी हैं व्रिजेश पाठक भी है इसके लावाद स्वतंत्र दियुर सिंग को आप देख पा रहे हैं तमाम बड़े नेता पहुचे हुए हैं इस कृष्ची भुमी सरकार की तरफ से तौफे में दिया जारा है जिस पर वो काम कर सकेंगे जहांपर अब रह सकेंगे रसूलाबाद बताया जा रहा कि वो जगए है जहांपर इन्हें घर और जमीन का पट्टा मिल रहा है वस्थापित परिबारों को प्यम की तरफ से ये लेकिन अब देखिए मुख्यमंत्री योगी आदित तनात इन तमाम परिवारों को तौफा दे रहे हैं। लेकिन अब इनके पास अपना घर होगा, स्थाई पता होगा और इससे बड़ी बात कोई नहीं। अब तक मेरट के हस्तिनापूर में ये तमाम परिवार रह रहे थे। लेकिन अब जो इनका स्थाई पता होगा, वो रसुलाबाद होगा, स्कानपूर बेहाद के रसुलाबाद में अब इनका स्थाई पता होगा, क्योंकि यही पर इनका इससाई घर होगा। इसके अलावा क्रिश्य भूमी का पट्टा आवास का आवंचन पत्र जो है उसी का ये कारिक्रम है उसी के लिए CM पहुचे हुए हैं और परिवारों से मिल रहे हैं उन्हें पत्र स्टॉप रहे हैं अनुभव मेरे सही होगी जोपे हैं अनुभव बहुत बड़ा दिन है तिरस्ट बंगाली हिंदू परिवारों के लिए कम से कम आज के बाद से वो जाने जाएंगे स्थाई पता होगा नई पहचान उनके पास हो और देखें अब CM कुछ कह रहे हैं सुनते हैं भारत माता की है भारत माता की है भारत माता की है आज की इस कारिक्रम में मंजु परबस्तित प्रदेश सरकार में मेरे वरिष्ट सही होगी उप मुख्य मंत्री सी के सोपरशाद मोर्य जी उप मुख्य मंत्री सी वरिजेश पाठक जी प्रदेश सरकार में जल सकती और बाढ़ नेंतर्ण विफाग के मंत्री सी सुतंदर देव सिंग जी विभाग के राजस्व विभाग के राज्य मंत्री सी अनूप प्रधान जी जल सकते विभाग के राज्य मंत्री सी दिनेश खटिक जी राजस्व परिशत के अध्यक सी मुकूल सिंगल जी अपर मुख्य सचिव ग्रामे विकास और पंचैती राज एवं राजश्व सी मनोज कुमार सिंग जी सचिव राजश्व एवं राहत आयुक्त सी रणवीर प्रसाद जी आयुक्त ग्रामे विकास सी वीके सिंग जी राज के इस कारिक्रम में पस्तित राजोस्व विभाग के सभी अधिकारिगन तिरसर बंगाली हिंदू परिवार से जुड़े वे सभी उपस्तित भाईयों बेहनों मैं आप सबका इरदै से आज के इस कारिक्रम में अविनन्दन करता हूँ 38 वर्सों की आपकी जो प्रतिक्साथी वो प्रतिक्साथ दूर भी और इन सभी 63 परिवारों को राज्य सरकार के द्वारा कानपूर दिहाद जन्पत के रसूलाबाद में प्रतिक्साथी परिवार को दो एकड़ भूमी 200 वर्ग मीटर का आवास का पट्टा और मुख्यमंत्री आवास योजना में एक एक आवास और सोचाले यहाँ स्विक्रति प्रदान करते भे मुझे अपने साथियों के साथ प्रसंता के अन्भूती हो रही है 1970 में ये सभी परिवार बांग आज के बांगला देश से उस समय के पूर्वी पाकिस्तान से बिस्त्यापित होकर के भारत आई थे हस्तिनापुर में एक सूत मिल में इन्हें नौकरी दी गई इलगभग 407 परिवार थे 1984 में सूत मिल बंद हो गई और सूत मिल के बंद होने के बाद कुछ परिवारों का पुनर्वास अलग अलग जगों पर देश के अंदर हुआ लेकिन ये 65 परिवार ऐसे थे जो 1984 से लेकर के अब तक अपने पुनर्वास की प्रतिक्सा कर रही थे और प्रतिक्सा करते करते इन 38 वर्सों में ने जाने कितने लोग चले गए दो परिवार तो पूरा ही समापत हो गए थे और 63 परिवार बचे थे हम लोगों ने जब प्रधानमंत्री मोदी जी ने पाकिस्तान, बांगलादेश, अफगानिस्तान से आए भे उन देशों के अलप संख्यक समदाए के लोगों को भारत के अंदर नागरिक्ता देने और उनके पुनर्वास के कारिक्रम का एक एक्ट पास किया तो हम लोगों ने प्रधेश के अंदर पूरे पुराने कागश ढोड़ने शुरू किये कि आखिर कौन ऐसे परिवार हैं जिन लोगों के बारे में इस कारिक्रम को यूपी के अंदर आगे वढ़ाये जा सकता है और तब हमारे सामने आए तो 1970 में आए वे इन परिवारों कि स्थित्य अतिन्द बदहाल है खाना बदोस की तरहे लोग जीवन यापन कर रहे हैं और फिर इस प्रकरिया को हम लोगों ने उस समय आगे वढ़ाया था इस दोरान दो वर्स तक करोना काल खंड में हम लोगों ने देखा कि एक-एक व्यक्ति के जीवन को बचाने के लिए जो प्रियास प्रधान मंत्री मोदी जीगे ने तरतों में प्रारम हुए हमें पूरी ताकत वहां लगानी पड़ी लेकिन आज मुझे प्रसंता है कि राजोस्य विभाग ने समय बद ढंग से इन कारिक्रमों को आगे वढ़ा करके इन 63 परिवारों के विवस्तित पुनर्वास की ये कारियोषना को आज यहाँ पर लागो कर दिया है और इन्हें आवासिय पट्टा यहाँ पर कुछ लोगों को हमने दिया है बाकी आप लोगों को वहाँ पर उन लोगों को उनीर की सीट पर ये सभी कागदा तो प्लब तो हो जाएंगे उन्हें दो एकड़ भूमी दो सो वर्ग मीटर आवासिय पट्टा और मुख्यमंत्री आवास योजना में एक एक आवास जिसमें एक लाग वीस जार रुपे आवास के लिए मिलेगा मन्रेगा से भूमी के समतली करण और उसको उफजाओ भूमी बनाने में योगदान देने के लिए सवयोग भी दिया जाएगा और साथ साथ एक एक सोचाले का निर्मान भी उनके घर में उपलत्र करवाने की कारवाई भी इसके साथ जोड़ करके की जाएगे ये पूरा कारेकरम आज आप लोगों के लिए यहाँ पर आयुजित किया गया है मैं इसके लिए आप सब को हिर्दै से बढ़ाई देता हूँ और अपनी सरकार की ओर से आप सभी के प्रती अपनी सुप्तामनाई भी देता हूँ आज का दिन एक बहुत महत्वपून तिन इसलिए भी हमारे लिए है क्योंकि जिन लोगों को उस देश में जहांकि वे मूल निवासी थे वहाँ संड़न नहीं मिल गई नहीं मिल पाई वहाँ प्रताडित हुए पीडित हुए आजादी के बाद भी उन्हें उस दन्स को झेलना पड़ा था उस देश के अंदर जहांकि वे निवासी थे लेकिन भारत ने दो दो हाथ उनके सामने भेला करके उन्हें अपने गोध में लेकर के उन्हें नकेवल सरणदी बल्कि उनके विवस्पित पनर्वास की कारिकरम को भी आगे वढ़ा रहा है ये भारत की मानोता की प्रती सेवा का एक अभुद्पूर उधारन सक के सामने हैं कैसे एक-एक मानोता की रक्सा करनी है और वा कारिक कैसे भारत के अंदर आगे वढ़ रहा है आज ये 63 पट्टे भले 63 परिवारों के लिए हैं लेकिन इससे आच्छादित होने वाले 400 की आवादी है जो इससे सीदे सीदे लावानित होने जा रही है और ये पहली बार नहीं हुआ वायोवेनो जब 2017 में देश के सुस्ती प्रधानमंत्री मोदी जी के आवान पर प्रतेश की जनता ने प्रतेश में एक लोगप्रिय सरकार का गठन भारतिये जनता पार्टी के नित्रत्तों में किया था उस समय हम लोगों के सामने अनेक चुनोतियां थी बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनें आजादी के बाद सुविधाओं का लाब नहीं मिल पाया था उसमें मुसहर जाती की स्थिति ऐसी थी पंटांग्या गाओं में यह स्थिति थी कोल भील सहरिया थारू इन सभी जातियों की स्थिति यही थी लेकिन सरकार की दिर्डिच्छा सकती किस मुझबूती से कारे की आज मुझे बताते वे प्रसंता है कि हम लोगोंने सफलता पुरुवक ऐसे परिवारों को मैपिंग किया उनको चिन्नित किया और फिर उन्हें आवासे पट्ता उपलब्द करवाने उन्हें प्रधानमंत्री आवास योजना या जहां प्रधानमंत्री आवास योजना नहीं दी जा सकते थी महां मुख्यमंत् पुत्री आवास योजना ऐसे परिवारों को ही उपलब्द करवाने में हम लोगों ने प्रदेश के अंदर उपलब्द करवाया है जिसमें आज दिर्सट परिवार ये पांगलादेशी हिंदू हैं जिने 1970 में जो लोग भारत के अंदर वापस आ गए थे भारत के अंदर आये सरकार के पास सदेव जाते थे लेकिन समेदन इन सरकारें कभी इनकी बात को गंभिरता सिन नहीं लेती थी आप अनुमान लगा सकते हैं जो गरीबों की बात करते थे आखिर इन गरीबों की पीड़ा उनकी कानों तक क्यों नहीं पहुंच पा रही थी क्योंनी मुसर जाती के लोगों ने उन्होंने कभी कोई कारवाई को आगे बढ़ाया बन टांगया गाउं के लोग अनात क्यों बन गए थे थारू है कोल है अन्य जो जातियां थी इनके बारे में संविधन हिन क्यों बनी रही लेकिन सरकार जब 2017 में आई मेरे सभी सयोगों ने मिलकर के जो विहान प्रारंब किया आज हम बन टांगया के 38 गाउं को राजस्व गाउं के में बदल करके पहली बार विधानसभाद चुनाओं में आजादी के बाद के किसी चुनाओं में उन लोगों ने अपने मतादिकार का प्रियोग भी किया आजादी के बाद सत्तर वर्सों में उनका एक भी पक्का मकान नहीं बन पाया था आज हर एक के पास पक्के मकान है और मैं राजस्व ग्रामे विकास विभाग और पंचायती राज विभाग से कहूंगा जो 63 परिवारों को आवास्य पट्टे दे गए हैं इसको एक कॉलोनी के रूप में बनाने की बिवस्ता करें बिवस्तित रूप से एक आदर्स गाओं के रूप में हम उसे बना सके एक स्मार्ट विलेज के रूप में मुसे स्तापित कर सके हमारी एक कार्योशना वहां होनी चीए जूंकि नया गाओं बसना है नए तरीके से बसना है उसकी प्लानिंग इनके लिए सभी प्रकार की सुविधाएं हो स्कूल बने होस्पिटल भी बने बेजल की सुविधा भी हो फिर वहां पर सामदाईक वहवन भी हो और एक सिस्टम के साथ जुड़ करके इनके बिवस्तित रोजगार के साथ भी ने जोड़ने की कारवाई को हमें आगे वढ़ सके वे अपने आत्म निर्भरता की और अग्रसर हो सके एक बड़ी उपलब्ती होगी कि सत्तर यानि 1970 से लेकर के 2022 तक 52 वर्सों तक जिने रोजगार और आत्म निर्भरता की तरफ नहीं बढ़ाया सका उन्हें अब सरकार विवस्तित रुप से उनके पनरवास की विवस्ता को आगे वढ़ा करके उन्हें आत्म निर्भरता की और आगे लेके जा रही है मैलाओं का स्वेम से भी स्वमू बने पुर्सों के लिए वहां पर पसुपालन का कारे हो इनके बच्चों के लिए स्किल्ड डबलम्मेंट के लिए कुछ अच्छे कारिक्रम वहां पर प्रारम हो सकते हैं इनके स्वास्ते के परिक्षन के कारिक्रम हो सकते हैं को पोसित मैलाओं के लिए और बच्चों के लिए पोसाहार की विवस्ता वहां पर हो सकती है धेर सारी योजनाएं जिन योजनाओं से हम इन सब को जोड़ करके उसे एक आदर्स गाओं के रूप में स्मार् आज यहां पर प्रारम हो रहा है तो स्वाभवाई प्रूप से हम इन सभी परिवारों को विवस्तित प्रूप से आगे वढ़ाने का कारे करने में सफल होंगे आज के सौसर पर जब हम लोगों ने यह कारे यहां पर प्रारम किया है मुझे बताते प्रसंता है कि अब तक हम ल बंटांग्या गाउं के 4822 कुष्ट रोग्यों को 3686 दैविय आवदा से बाड़ है अगनिकांड से जो लोग चपेटे में आ जाते हैं उनकी जोपड़ी जल जाती थी उनको कोई लाप नहीं मिल पाता था ऐसे 36307 परिवारों को भी हम लोगोंने मुख्यमंत्री आवास युचना से एक आवास उपलब्द करवाया है कालाजार से जो परिवार प्रभावित होते थे उन परिवारों में अकाल मौत होती थी 224 ऐसे परिवारों को भी आवासु प्लब्द करवाया गया इनसे फ्लाइटिस से पीडी 601 परिवारों को भी इस उप्लब्द करवाई गई थारू जन्जाती से चुड़ेवे 1526 परिवारों को आवास से उप्लब्द करवाई गई कोल जाती के 13102 परिवारों को ये सुवधा अपता को प्लब्द कराई जा चुकी है सहरिया जो बुंदेल खन में ललिदपूर और जहांसी आदी छेतरों में निमास करती है एक्तम खाना बदोस जैसी जीवन आपन करने वाली उन्चातियों के लिए भी 5611 परिवार हम लोगों ने अप्लब्द करको एक एक आवास सुवधा उपलों ने भी उपलब्द करवाया है और चेरो जन्जाती से जुड़ेवे 569 परिवारों को भी आवास उपलब्द करवाने का कारिय मुख्यमंत्री आवास योजना के अंतरगत अब तक किया जा चुका है मुझे विश्वास है कि इन सुवधाओं का लाभ हम जो आज यहाँ पर उपलब्द करवा रहे हैं इन 63 परिवारों को भी हम लोग एक पिवस्थित योजना की अंतरगत हम अब एक आदर्स गाओं के रूप में इन्हें वहाँ पर स्तापित करने महां बागवानी के लिए, वहाँ पर सब्जी की झेती के लिए, वहाँ पर अन्य यानि दुक दुत पादन के लिए या पकरी पालन में, या कुकुट पालन में, किसी भी अन्य कारे के साथ इनको अगर हम जोड़ देंगे बहुत सारे लोगों को रोजगार की सुब्दा वाँ अपलब्द हो जाएगी और आत्म निर्भर भारत की प्रधानमंत्री मोदी जी की परिकल्पना को साकार करने में इन लोगों को न केवल ये लोग सफल होंगे उससे आगे बढ़ाने में ने सफलता प्राप्त होगी बलकि 38 वर्सों के बाद दर दर की ठोकर खाने के बाद इन्हें आज आवास्य पट्ता सफलता प्रो को प्लब्द करवाने के लिए मैं एक बार फिर से राजों से भिभाग को इर्दै से बदाई देता हूँ और इन सभी 63 परिवारों को इर्दै से बदाई देते हुए आप सब के उजल में भोश्य की कामना करता हूँ कि आप सब कहां बांगलादेश से आते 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 हस्तिनापूर में गए हस्तिनापूर से आते अपनानपूर देहात में आप लोग आगे अपने उजल भोश्य की कामना के साथ आपका परिवार वहां पे फले फुले इस भा आपके पास है और देखिए बांगला देश चलते चलते हस्तिनापूर में आकर बसे और अब जो स्थाइप पता होगा वो कानपूर का रसुलाबाद होगा 38 सालों की प्रतिक्षा के बाद ये समना पूरा हुआ है सियम ने तमाम बाते कहीं 38 सालों की प्रतिक्षा अब दूर हो चुकी है क्योंकि अब आपके पास अपना घर है सभी 63 परिबारों को शुबकाम नाय दे रहा हूँ सरकार ने कानपूर में इनके लिए भूमी आवंचन किया है कई परिबार 1984 से घर की प्रतिक्षा में थे कहा कि उन सभी परिबारों को बधाई हो जिनके पास आज से स्थाई पता होगा उनका इंतजार खत्म हो चुका है और 1984 से घर की वो प्रतिक्षा में थे जो प्रतिक्षा पूरी हो चुकी है